Hey everyone, I'm Abhishek Gaurav from IIT BHU। तो गाइस स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पे। अब हम बात करें अगर पहले की तो सबसे पहले वास्को डा गामा मई 1498 में इंडिया में पहुंचे थे और तीन महीने रहने के बाद वे ढेर सारा माल लेकर पोर्टुगल वापस चले गए थे। उनके बाद सितंबर 1500 में पेड्रो एल्वारेस कैब्रल आए और इन्होंने पहली बार कालीकट में एक फैक्ट्री सेटअप करी और उसके बाद वास्को डा गामा फिर से भारत 1501 में आए। अब इन सभी चीज़ों के बारे में मैं, मैंने पिछले वीडियो में डिस्कस की है, तो आप वहां से जाकर इसके बारे में देख सकते हो, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं FRANCISCO DE ALMEIDA के बारे में। तो मैं a brief history of modern India जो कि SPECTRUM पब्लिकेशन की बुक है उसके दायरे में रह के ही बात करूंगा, अ, FRANCISCO DE ALMEIDA के बारे में भी। तो अब देखते हैं, इनको समझते हैं। अब इसके बाद मतलब जब वो जो सारा अपना स्टोरी हो गया, मतलब 1501 में फिर से यहाँ पे वास्को डा गामा आए और उसके बाद फिर यहाँ पे कुछ फोर्टिफिकेशन वगैरह हुआ, वो अपना पॉलिटिकल पावर जो थे वो थोड़ा और मजबूत किया इन्होंने आके। तो उसके बाद पोर्टुगल के राजा जो थे, मतलब किंग जो भी थे, उन्होंने भारत में FRANCISCO DE ALMEIDA को 1505 ईस्वी में तीन साल के लिए गवर्नर अपॉइंट किया और इन्हें अच्छी खासी फोर्स के साथ भेजा गया भारत में ताकि वो पोर्टुगीज इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट कर सके। तो पोर्टुगल के किंग ने FRANCISCO DE ALMEIDA को एज ए गवर्नर अपॉइंट किया इंडिया का और इन्हें थ्री ईयर टर्म के लिए भेजा गया ताकि वो पोर्टुगीज इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट कर सके। अब ये पोर्टुगीज इंटरेस्ट क्या है, तो इन FRANCISCO DE ALMEIDA को कहा गया कि पोर्टुगीज यानी ये जो पोर्टुगीज हैं उनके पॉलिटिकल पावर को बढ़ाइए आप वहां पे जाके, इंडिया में जाके। एडन के पोर्ट को, ओरमुज के पोर्ट को, मलक्का के पोर्ट को आप सीज कीजिए और मुस्लिम ट्रेड को डिस्ट्रॉय कीजिए। मतलब मेन इनका मकसद यही था कि आप अपने पॉलिटिकल पावर को बढ़ाइए इस इंडिया में जाके, प्लस आप इन मुस्लिम के ट्रेड को सीज कीजिए, मतलब मुस्लिम के ट्रेड को डिस्ट्रॉय कीजिए by seizing Aden port, Hormuz port and Malacca port. तो इनको एक बार हम मैप में देख लेते हैं ये है कहाँ पे। तो यहाँ पे आप देख रहो, रहे होगे ये है अपना एडन पोर्ट और ये है ओरमुज पोर्ट। तो ये बेसिकली आपको यहाँ पे ये अफ-, अफ्रीका है और ये जो है मतलब यहाँ पे इसका ऊपरी भाग है और ये जो है ये रेड सी है। तो यहाँ के आसपास में मतलब ये एडन पोर्ट और ओरमुज पोर्ट है। इसको मैं एक बार पूरे जो वर्ल्ड मैप में आपको दिखाऊंगा कहाँ पे है, बट अभी के लिए आप फिलहाल देख लो। नेक्स्ट जो है वो है मलक्का पोर्ट। तो मलक्का पोर्ट यहाँ मलेशिया के आसपास में है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ब्लैक डॉट। तो इस मैप में अगर ढूंढना चाहें एडन और ओरमुज तो यहाँ पे आपको यहाँ पे एडन पोर्ट दिखेगा, यहाँ पे एडन पोर्ट है और यहाँ पे आपका ओरमुज पोर्ट है।
तो ये दो, ये तीनों पोर्ट जो है आपको मैंने बता दिया यहाँ पे मैप में। ये मलक्का हो गया मलेशिया के पास में, फिर ये हो गया यहाँ पे एडन पोर्ट और ये हो गया अपना ओरमुज पोर्ट। अब आगे बढ़ते हैं, कंटिन्यू करते हैं इसको। तो इन्हें ऐसा मतलब आदेश दिया गया कि आप जाइए और पोर्टुगीज पावर को इंडिया में स्ट्रॉन्ग कीजिए, बनाइए वहां पे जाके आप, और ये जो मुस्लिम का ट्रेड है उसको आप डिस्ट्रॉय कीजिए। कैसे? एडन के पोर्ट को मतलब आपको सीज करना है, ओरमुज के पोर्ट को सीज करना है और मलक्का के पोर्ट को सीज करना है। और इन्हें यह भी बोला गया कि आप अंजादीवा, cochin cannanore और kilwa में फोर्ट्रेस का निर्माण कराइए और पोर्टुगीज के पकड़ को और स्ट्रॉन्ग कीजिए इंडिया में। तो अंजादीवा, cochin cannanore और kilwa में फोर्ट्रेस का निर्माण करवाइए आप और पोर्टुगीज के पॉलिटिकल पावर को और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कीजिए, क्योंकि हम पहले देख चुके हैं कि ये फोर्ट्रेस का निर्माण कब होगा, जब आप पॉलिटिकल एक्टिविटी को कुछ करना चाहते हैं तभी तो हम इसका निर्माण करवाएंगे। तो इस तरह से इन्हें ये आदेश दे के यहाँ पे भेजा गया गवर्नर बना के। अब नेक्स्ट अगर हम बात करें तो अब इनका एक मानना था, इनका क्या मानना था कि जब तक आपका कंट्रोल सी पर होगा, यानी जब तक आप समुद्र में पावरफुल हो, आपकी नेवी स्ट्रांग है, तब तक आप इंडिया पे कंट्रोल कर सकते हो, ये इनका मानना था। अब जब अल्मीडा भारत में आया तो जैमोरिन तो नाराज थे ही। जैमोरिन क्यों नारा-, नाराज थे? जैमोरिन इसलिए नाराज थे क्योंकि यहाँ पे जो था वो कालीकट में यूरोपियंस अपने पॉलिटिकल पावर को बढ़ा रहे थे, साथ ही साथ egypt के सुल्तान mameluke sultan भी इनसे नाराज थे, क्योंकि पुराना जो ट्रेड रूट था रेड सी वाला और egypt के पास से ही होके वो गुजरता था, और पोर्टुगल ने एक नया रास्ता ढूंढ लिया था केप ऑफ गुड होप से होकर, और पोर्टुगीज चाहते थे इंडिया में हो रहे जो भी ट्रेड, मतलब ट्रेड जो भी हो रहा है उसे मोनोपोलाइज करना चाहते थे वो, मतलब उस पर अपना दबदबा कायम करना चाहते थे पोर्टुगीज। वो चाहते थे कि कोई और ट्रेड ना करे इस रूट से, या फिर इस रूट से ही क्या मतलब इंडिया से कोई और ट्रेड ना करे, हम ही यहाँ से इंडिया से गुड्स लेके जाएं यूरोप में जाके हम बेचें यूरोपियन कंट्री में। इससे पहले तो जो मुस्लिम इंटरमीडियरीज थे वो जाके बेचा करते थे, यहाँ से इंडिया से गुड्स ले जाया करते थे, स्पाइसेस वगैरह और फिर जो भी, अ, प्रीसियस स्टोन्स हो गए, तो इन्हें वहाँ पे ले जाके हाई प्राइसेस पे बेचा करते थे। बट अब ये जो यूरोपियंस थे वो चाहते थे कि सिर्फ हम ही ट्रेड करें इंडिया से, तो इसलिए मतलब यहाँ पे, अ, egypt भी इनसे नाराज था। अब बात करें तो यहाँ पे वेनाइस और जो वेनाइस था, मतलब वेनाइस के बारे में भी पहले हमने डिस्कस किया है। वेनाइस बहुत पहले वेनाइस और जिनोवा जो था वो एक मतलब अच्छा खासा प्रॉस्पर कर चुका था, क्योंकि ये दोनों भी पोर्ट ही हैं इटली में। तो वेनाइस जो था वो भी इनसे नाराज था, वेनाइस के मर्चेंट भी इन पोर्टुगीज से नाराज थे, क्योंकि पोर्टुगीज इंटरफेरेंस के कारण इनका ट्रेड बहुत ज्यादा अफेक्ट हो चुका था, क्योंकि पोर्टुगीज खुद ही कब्जा करना चाहते थे और सब, हर जगह पे मतलब खुद ही कब्जा करना चाहते थे और ये प्रॉफिट कमाना चाहते थे, और इस तरह मतलब ये चाहते नहीं थे कि कोई और यहाँ पे इंटरफेयर करे इनको, तो इसलिए इनसे समझो कि हर कोई नाराज ही था।
अब हुआ क्या कि इजिप्टियंस ने, इजिप्टियंस मतलब इन सभी लोगों के साथ मिलके रेड सी में एक तैयार, सेना तैयार करी, जो कि इन सभी के हेल्प से, यानी जो गुजरात के नेवीज वगैरह थे, मतलब नेवल्स थे, उनके हेल्प से, फिर वेनाइस के हेल्प से और इजिप्टियंस जो भी अरब हैं उनके हेल्प से एक यहाँ पे सेना तैयार करी गई रेड सी में। और इन्हें मतलब इसलिए तैयार किया गया ताकि ये पोर्टुगीज को रोक सके। तो 1507 ईस्वी में पोर्टुगीज का एक बैटल हुआ इजिप्टियंस और गुजराती नेवल के साथ में, यानी एक तरफ इजिप्टियंस और गुजराती नेवल एक साथ थे और दूसरी तरफ पोर्टुगीज थे। और इस बैटल में ये जो अल्मीडा थे उनके बेटे की जान चली गई और ये बैटल हुआ था दीव पोर्ट के आसपास में। तो इस बैटल में जो भी अल्मीडा थे उनके बेटे की जान चली गई। अब उनके बेटे की जान जाने से हुआ क्या कि ये पोर्टुगीज जो थे वो हार चुके ये बैटल। अब ये जो बैटल था वो पोर्टुगीज हार चुके, यानी 1507 में अल्मीडा सन मारा गया नेवल बैटल में, जो कि कंबाइंड आर्मी के द्वारा किया गया था egypt और गुजरात के। और नेक्स्ट जो उनके अपोनेंट थे वो पोर्टुगल था, जो कि डीयू डीयू पोर्ट के आसपास में हुआ था। अब जब इसमें इनके बेटे की जान चली गई तो अल्मीडा ने अगले ही साल, यानी नेक्स्ट ईयर, मतलब नेक्स्ट ईयर अगले ही साल अल्मीडा ने इन दोनों को, यानी egypt और गुजरात के कंबाइंड नेवी पे हमला किया और इन दोनों को हरा दिया। और इस तरह मतलब हम देख रहे हैं कि पोर्टुगीज धीरे-धीरे करके अपना पकड़ बना रहे हैं, मतलब ये तो हरा देने के बाद फिर इनका ही कब्जा हो जाएगा वहां पे। तो इस तरह धीरे-धीरे अपना पोर्टुगीज मतलब अपना पकड़ बना रहे हैं इंडिया पे। पहले कालीकट में फैक्ट्री इन्होंने स्टेब्लिश करी, उसके बाद उसे फोर्टिफाई किया। फिर और अगर बात करें तो यहाँ पे मतलब एल अंजादीवा हो गया, कोचिन हो गया, कैनानोर हो गया, किलवा हो गया, यहाँ पे भी अपना फोर्ट्रेस निर्माण करवा रहे हैं, यानी अपने पॉलिटिकल पावर को धीरे-धीरे करके वो बढ़ा रहे थे। और इस तरह से अगर हम बात करें तो अल्मीडा का सपना था, मतलब अल्मीडा जो था उसका एक सपना था कि पोर्टुगीज को वो इंडियन ओशियन का मास्टर बनाना चाहते थे और इनकी ये जो पॉलिसी था उसे बोला जाता है blue water policy या cartaze system. तो यहाँ पे हम लोग मतलब इस बुक के दायरे में रह के जो भी है वो हमने डिस्कस कर लिया अल्मीडा, मतलब FRANCISCO de ALMEIDA के बारे में। तो I hope आपको समझ में आया होगा थोड़ा। तो अगर मतलब वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर ले और चैनल को सब्सक्राइब कर ले। Thanks for watching. अब नेक्स्ट वीडियो में हम।